आवास हो गया और उसके बाद हो गया क्या चीज, पीएम आवास के बाद आपको किसी भी प्रकार का सामाजिक सुरक्षा पेंशन मिलता है, ले लीजिए अलग बात है। लेकिन रोड पर भीख मांगने वाला भिखारी के साथ साथ खेत में मजदूरी करने वाले लेबर के तक से यह भारत सरकार जो है ना यह टैक्स ले लेता है। सम्मान निधि का योजना का भी रुपया हमको मिल रहा है ना, तो हमारे किस चीजों के पैसे से, हमारे टैक्स के पैसे से आठ से चालीस हजार रुपया वो अपने जेब में डाल देता है, ठीक है, जो कि यह इनके बाबूजी के द्वारा कमाया हुआ पैसा नहीं रहता है। वह केंद्र सरकार उस पर टैक्स हमसे लिया और एस जी एस टी का मतलब होता है जो हमसे राज्य सरकार टैक्स लिया। क्या चीज करने का काम करता है, तो हम लोगों से घूसखोरी करने का काम करता है। और यह घूसखोरी अगर हम लोग करने देते हैं तो इसमें सबसे बड़ी कमी मेरा है। अगर जिस दिन से हम लोग सोच लेंगे कि हम इसको एक रुपया घूस नहीं देंगे ना, तो जान लीजिए वह उस दिन हमारा बिहार, हमारा भारत अव्वल दर्जे में आ जाएगा। हेलो फ्रेंड, नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Everest coaching centre YouTube channel में। देखिए आज हम आपको बात करेंगे कि टैक्स, बहुत सारे लोग जब कोई आपको सरकारी योजना का जब आपको फायदा मिलते रहेगा ना, जैसे क्या चीज, तो जैसे पीएम आवास हो गया और उसके बाद हो गया क्या चीज, पीएम आवास के बाद आपको किसी भी प्रकार का सामाजिक सुरक्षा पेंशन मिलता है, चाहे किसी भी प्रकार के शौचालय योजना का, ठीक है, चाहे किसी भी प्रकार की योजना का, सरकारी योजना का जब आपको लाभ मिलता है ना, तो हम लोग कहते हैं सरकार का पैसा है, सरकार हमको दे रहा है। लेकिन आप एक डाटा को समझिए कि यहाँ पे भारत सरकार तो ऐसी सरकार है, ये अपना पैसा हमको क्यों देगा, हमको जो है वो अपना पैसा देने वाला लगता है। कोई भी सरकार हो अपना पैसा हमको नहीं दे सकता। वो क्या है कि हमारे मेहनत के कमाया हुआ पैसा देता है हमको टैक्स लेकर के। अब देखिए भारत सरकार जो है ना, अभी तो हमको अमीर और गरीबी सिखा देता है, लेकिन यही भारत सरकार, क्या आप इससे पूछ सकते हैं कि क्या एक रोड पर भीख मांगने वाले भिखारी को यह टैक्स छोड़ता है क्या? क्या कोई सामान उत्पादन, कोई भी सामान बेचने वाला से टैक्स लेता है, यह अलग बात है। नौकरी करने वाले से टैक्स लेता है, यह अलग बात है। बड़े बड़े व्यापारी से टैक्स ले लीजिए, यह अलग बात है। लेकिन रोड पर भीख मांगने वाला भिखारी के साथ साथ खेत में मजदूरी करने वाले लेबर के तक से यह भारत सरकार जो है ना यह टैक्स ले लेता है। अब कैसे टैक्स लेता है, तो इस चीजों को डाटा के रूप में आपको समझने की जरूरत है। आप कोई भी बिस्कुट या कोई भी चीज, कोई भी सामान आप लोग खरीदने जाते होइएगा, मान लेते हैं कि कोई एक बिस्कुट खरीदने गए, जिस पर बिस्कुट पे यहाँ पे लिखल रहता है एम आर पी पांच रुपया, ठीक है, M R P R S five. यदि एम आर पी इसका मतलब मैक्सिमम रिटेल प्राइस, मतलब पांच रुपया इस सामान का दाम है ना, तो उसी के ठीक नीचे में लिखल रहेगा I N C L और ऑफ ऑल टैक्सेज। इसका मतलब क्या है कि इसमें सभी टैक्स को इंक्लूड कर दिया गया। I N C L का मतलब इंक्लूड ऑफ ऑल टैक्सेस, मतलब सभी प्रकार के टैक्स को जोड़ दिया गया है। तब यह बिस्कुट का दाम, बटर बैग का दाम, चाहे ऑरेंज का दाम कितना रुपया लगाया गया है, पांच रुपया। अगर कोई भिखारी भी बिस्कुट को खरीदने जाता है तो उसको भी कितने रुपया में मिलता है, तो पाँच रुपया में मिलता है। इस प्रकार हम लोग कह सकते हैं कि भारत के एक एक व्यक्ति जो कोई ना कोई सामान को खरीद करके खाते हैं वो सभी टैक्स देते हैं सरकार को। अब इसमें से कुछ जो होते हैं व्यापारी लोग कुछ अलग से टैक्स देते हैं, नौकरी करने वाले लोग अलग से टैक्स देते हैं, सामान का उत्पादन करने वाले अलग से टैक्स देते हैं, लेकिन उनमें जो यह जो है ना भीख मांगने वाले से भी भारत सरकार टैक्स नहीं छोड़ता है। तो फिर आपको बहुत बड़ी चीजों को इसमें आपको समझने को मिलेगा। तो फिर जब पीएम आवास और वृद्धा पेंशन चाहे किसी भी प्रकार का कोई योजना सरकारी का हमको लाभ मिलता है तो हम लोग किस हिसाब से कह देते हैं कि हमको सरकार देता है। आज किसान सम्मान निधि योजना का रुपया हमको मिल रहा है, तो किसान सम्मान निधि का योजना का भी रुपया हमको मिल रहा है ना, तो हमारे किस चीजों के पैसे से, हमारे टैक्स के पैसे से। आज किसान सम्मान निधि योजना का जिस दिन लाभ नहीं मिल रहा था उस दिन सामानों का दाम भी काफी कम था, यानी कि इतनी बड़ी महंगाई नहीं थी, महंगाई में कमी थी। लेकिन आज भारत सरकार हमसे चार हजार रुपया एक्स्ट्रा ले लेता, सॉरी हमसे आठ हजार रुपया सालाना का एक्स्ट्रा ले लेता है महंगाई करके, तो हमको क्या चीज देता है किसान सम्मान निधि के रूप में, साल का छह हजार रुपया दे देता है। इस चीजों को जान लीजिए, उतना महंगाई किया है तब दो हजार रुपया हमसे बचा ही लेता है, तब छह हजार रुपया दे देता है, तो हम लोग काफी खुश हो जाते हैं। अब उसके बाद देखिए, यह टैक्स जो होता है ना भारत सरकार को आमदनी दिलाता है। भारत सरकार किसी भी प्रकार का यदि काम करता है तो यही टैक्स के पैसे से, जैसे उसके किसी भी पदाधिकारी का वेतन देना हो, सैलरी देना हो, तो वह कौन सी पैसे से मिलता है, तो हमारे द्वारा हमारे मेहनत के कमाया हुआ टैक्स के पैसों से। अब देखिए, हमारे मेहनत से ही कमाया हुआ टैक्स के पैसा बड़े व्यापारी को भी मिलता है, नौकरी वाले को भी मिलता है और सामान उत्पादन करने वाले को भी मिलता है। पुलिस पदाधिकारी को हो चाहे किसी भी प्रकार के पदाधिकारी को, तो हमारे टैक्स का पैसा से दिया जाता है। नेता का घर भी और नेता को वेतन भी, अगर नेता को पेंशन मिलता है तो पेंशन भी किस चीजों से दिया जाता है, तो बिहार के, भारत के ए टू जेड नागरिक के, चाहे वह भिखारी के भी हो ना, भिखारी से भी टैक्स लेता है भारत सरकार, उसी टैक्स से पैसे से नेता को घर का किराया मिलता है, तो नेता को वेतन मिलता है, पैसा मिलता है। और उसके बाद देखिए, और यही रुपया को जो है ना नेता लोग भ्रष्टाचार के मुंह में भी डालने का काम करते हैं, तो वही रुपया को जो हमारे मेहनत से कमाया हुआ टैक्स का पैसा होता है, जो भारत सरकार के निधि में कलेक्ट हुआ रहता है। उसके बाद जान लीजिए, किसी भी प्रकार का सरकारी काम होगा ना तो वह जनता के जनता के टैक्स के पैसा से ही काम होता है। अगर हम लोग टैक्स बंद कर, टैक्स भरना ही बंद कर देना तो जान लीजिए यह भारत में अकाली आ जाएगा। चाहे किसी भी देश में उसका जनता जब टैक्स भरता है तो ही वह देश का राजा ठीक ठाक तरीके से शासन कर पाएगा। उसके बाद देख लीजिए, सरकारी योजना, किसी भी प्रकार का सरकारी योजना का काम लाभ हमको तभी मिलता है जब हम लोग के द्वारा टैक्स भरा जाता है और हम लोग टैक्स के रूप में जब पाँच लाख भरते हैं तो उसमें से सरकार हमें पीएम आवास के नाम पर एक लाख बीस हजार रुपया दे देता है, जिसमें एक लाख बीस हजार में भी इनका एक पदाधिकारी होता है जिनका नाम क्या है, आवास सहायक। आवास सहायक जिनका नाम है ना, वह आवास सहायक क्या कर लेता है तो तीस हजार से चालीस हजार रुपया वो अपने जेब में डाल लेता है, ठीक है, जो कि यह इनके बाबूजी के द्वारा कमाया हुआ पैसा नहीं रहता है, वो हमारे मेहनत के कमाया हुआ पैसा रहता है। हमारे मेहनत से के पैसा को हम लोग टैक्स भरते हैं, उसी पैसा का कमाया हुआ रहता है। अब देखिए टैक्स का क्षेत्र जो होता है ना, वो दो तरीके का होता है। कुछ पैसा टैक्स वाला पैसा हमको राज्य सरकार के पास जाता है तो कुछ पैसा केंद्र सरकार के पास जाता है। इस सभी का क्षेत्र अलग-अलग है। इन सभी का अलग-अलग क्षेत्र भी हम आपको बताने का प्रयास करेंगे जब आपका कमेंट हमें आएगा तो। और उसके बाद जान लीजिए, और जीएसटी हम लोग पेड करते हैं तो जीएसटी भी दो प्रकार के होता है। कोई भी दुकान में हम लोग सामान खरीदने जाते हैं और वहां पर ओरिजिनल बिल लेते हैं तो हम जीएसटी पेड करते हैं, ठीक है। तो वह जीएसटी पेड करते हैं तो दो तरीके का उसमें जीएसटी लिखा हुआ रहता है, एक सीजीएसटी और एक एसजीएसटी। सीजीएसटी का मतलब वह केंद्र सरकार उस पर टैक्स हमसे लिया, और एसजीएसटी का मतलब होता है जो हमसे राज्य सरकार टैक्स लिया। लेकिन टैक्स सब लेता ही है, और जब यह टैक्स के पैसा हमको यानी कि यह लेने में किसी भी प्रकार का कोई घूसखोरी नहीं इसमें करने आता है, तो जब हमको पीएम आवास, चाहे पेंशन, चाहे शौचालय, चाहे किसान सम्मान निधि, चाहे किसी भी प्रकार की योजना का जब हमको लाभ मिलता है, तो सरकार का पदाधिकारी हमसे, यही पदाधिकारी जिसका वेतन हमारे टैक्स के पैसों से मिलता है, वही पदाधिकारी जो है ना क्या चीज करने का काम करता है, तो हम लोगों से घूसखोरी करने का काम करता है। और यह घूसखोरी अगर हम लोग करने देते हैं तो इसमें सबसे बड़ी कमी मेरा है। अगर जिस दिन से हम लोग सोच लेंगे कि हम इसको एक रुपया घूस नहीं देंगे ना, तो जान लीजिए वह उस दिन हमारा बिहार, हमारा भारत अव्वल दर्जे में आ जाएगा। क्योंकि यह भारत में हमारा मेहनत का कमाई जो होता है ना, हम लोग मेहनत से कमाते हैं ना, उसका लगभग हिस्सा चालीस प्रतिशत से पचास प्रतिशत पैसा हम किसको देते हैं, तो फाजूल के खर्च में दे देते हैं, जो बिहार सरकार चाहे किसी भी सरकार का घुसखोरी में चला जाता है, चाहे किसी दूसरे व्यक्ति को हम लोग फिजूल के खर्च में दे देते हैं। लेकिन अगर इस देश की जनता अगर चाह ले ना कि हमको किसी भी प्रकार के न चोरी देना है, न कमीशन देना है, न घुसखोरी करने देना है, तो उसी दिन से हमारा सारा चीज बंद हो जाएगा। और जब हमारे यहाँ कोई पीएम आवास के लिए कोई पदाधिकारी आएगा, जो आवास सहायक आएगा हमारे गांव में, हम उसको कहेंगे कि आप निस्वार्थ भाव से काम कीजिए, आपको इस गांव से एक भी रुपया मिलने वाला नहीं है। तो इस प्रकार से हमारे टैक्स के पैसों को बचाया जा सकता है। हम आशा करेंगे कि आप सभी लोग हमारे टैक्स को जब समझे हैं तो इसका सही उपयोग को भी बारे में अपने जाने और लोगों में जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो शेयर कर दे, ताकि सभी लोगों को यह इसकी टैक्स की महत्व यानी कि महत्ता को पता चले। तो धन्यवाद, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। वीडियो अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।